हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल ऑल आर्ट और आज हम बात करेंगे romanticism के बारे में, जो कि स्टार्ट हुआ था सेवेंटीज़ सेंचुरी के अंदर। और इसका जो मेन मकसद था, अगर हम इसको रिलेट करें तो इसका मतलब होता है इमेजिनेशन, फीलिंग्स, आइडियाज़। तो इसके बारे में हम बताएँगे। तो इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं या इसके पॉइंट्स कह लो या इसके कंसेप्ट्स कह लो, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो उसमें ये डिनोट करता है पूरा, ये इम्पोर्टेंस देता है नेचर को, लैंडस्केप को, पीसफुल ब्यूटी को। फिर ये एक्सप्रेशन को इम्पोर्टेंस देता है, इमेजिनेशन को, एटीट्यूड को, मिस्ट्री को, स्पिरिचुअलिटी को। इसी तरीके से फीलिंग्स को, internal, internal feeling of common man के बारे में भी बताता है ये कि एक uh, साधारण इंसान के मन में क्या चल रहा है, उसके स्ट्रगल के बारे में, वॉयलेंस के बारे में, रिवोल्यूशन के बारे में, फर्वर जो उसका जोश है उसके बारे में, उसका जो रिलीजन है उससे क्या डिपिक्ट करते हैं romanticism में हम। फ्रीडम विदाउट रूल्स, हम अगर जीवन जीना जीना चाहते हैं तो हम किस तरीके का जीवन देखना चाहते हैं जिसके अंदर कोई रूल्स ना हो, कोई बाउंडेशंस ना हो। हम अपनी इंडिविजुअलिटी को खुद सेलिब्रेट करना चाहेंगे, अपनी आइडेंटिटी को खुद सेलिब्रेट करना चाहेंगे, तो उसके बारे में है। इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया सॉलिटरी लाइफ। सॉलिटरी लाइफ मतलब एकांत जीवन, एकाकी जीवन को, इंस्टेड ऑफ सोसाइटी लाइफ। तो इसमें कहा है कि रीज़न से बड़ी इमेजिनेशन है। ब्यूटी के लिए डिवोशन दिखाया है, नेचर के लिए प्यार दिखाया है, पूजा दिखाई है, इमेजिनेशन और फ्रीडम को इम्पोर्टेंस दिया है, वहीं पे सेल्फ एक्सप्रेशन को भी ज़रूरी बताया है। तो इमोशन से इमेजिनेशन की सच्चाई कैसे पाएँ। romanticism में जो फर्स्ट आर्टिस्ट है वो थियोडोरे गेरिकॉल्ट, इनका दूसरा नाम जेरिको के नाम से भी बहुत फेमस है। ये इनका बर्थ हुआ था 26 सितंबर 1791 रोने फ्रांस के अंदर, और इनकी डेथ हुई थी 26 जनवरी 1824 पेरिस फ्रांस के अंदर। तो टोटल इनकी लाइफ जो 32 इयर्स की इन्होंने देखी अपनी। और ये स्पेशली पेंटर थे, लिथोग्राफ थे और स्टोन पेंटिंग भी करते थे। इनका जो स्टाइल था, एक तो ये कीन ऑब्जर्वर थे, सोशल अवेयरनेस फैलाते थे और पोर्ट्रेट बनाते थे, जो कि मरे हुए लोगों का जो सर रखा हुआ है उसके ऊपर ये पोर्ट्रेट बनाते थे। कॉम्बिनेशन है ये रियलिज्म का और रॉ इमोशंस का इन्होंने दिखाया है। बेसिकली इसके अंदर वही है कि इमोशंस है, कहीं ना कहीं एक आइडेंटिटी को दिखा रहे हैं, इमेजिनेशन को दिखा रहे हैं, एक्सप्रेस कर रहे हैं, चाहे वो स्ट्रगल है, चाहे वो वॉयलेंस है, चाहे वो रिलीजन के ऊपर है, चाहे वो स्पिरिचुअलिटी के ऊपर है। तो ये ब्यूटी को और सेल्फ एक्सप्रेशन को दिखा रहे हैं।
अब हम इनके आर्टवर्क के बारे में बात करेंगे, जो है the the raft of Medusa, जो कि ऑयल और कैनवस के ऊपर बनाया हुआ है, लूव्र पेरिस फ्रांस के अंदर रखा है। ये इन्होंने केवल 27 साल की एज में बना लिया था। इसके अंदर इंडिविजुअल सफरिंग को दिखाया है, ना कि कलेक्टिविटी ड्रामा को दिखाया है। ये दिखा रहे थे कि जो लड़ाई हुई थी 1868 के अंदर 16 के अंदर रैक के ऊपर, तो जो फ्रेंच रॉयल नेवी जो जहाज़ था उनका, वो कैसे टूट गया था और उसके ऊपर उन्होंने वो जो मलबा था जहाज़ का, वो कैसे उन्होंने पार किया, सिग्नल कॉस्ट तक वो लेके आए उसको, और उसके ऊपर उन लोगों ने कितने दिन तक सरवाइव किया। तो जो राफ्ट थी वो पावरलेस हो गई थी। एक लोगों का मतलब खाना वहाँ पे सप्लाई जो थी वो कम पड़ी एक तरह से। उन्होंने लड़ाई की, उन्होंने जो है लेदर की बेल्ट खा ली, हैट खा लिया, भूखे पेट जो है उन्होंने फिर एक दूसरे को जो कमज़ोर थे उनको मार के खाना शुरू कर दिया। फिर तेरह दिन तक जो है वो लोग जो है घूमते रहे उसी के ऊपर। फिर पंद्रह लोग जो थे उनमें से बचे थे, फाइनली जो है दस लोग बचे और पाँच लोग फिर भी मर गए थे। तो ये एक सैडनेस को और हॉरिफाइंग सिचुएशन को इन्होंने दिखाया है इस मोमेंट के जो कैप्चर किया इन्होंने। फिर एक इनकी पेंटिंग है द हेडलेस हॉर्समैन. ये हेकलबर्ग का एक बंदा था जिसका सर नहीं था, तो वो उसका सर मिसिंग था। ये माइथोलॉजिकल फिगर को इन्होंने दिखाया है। हेसियन सोल्जर था ये। हेकलबर्ग जो था वो ये दिखाया है कि वो हंटिंग इतना ज़्यादा एंजॉय कर रहा था कि उससे ये पूछा गया है कि तुम मर रहे हो, अगर तुम्हें स्वर्ग मिले, मरने से पहले अगर तुम्हें स्वर्ग मिले या तुम्हें हंटिंग करने को मिले, शिकार करने को मिले, तो तुम क्या लेना पसंद करोगे? तो उसने कहा कि मैं हंटिंग करना ही पसंद करूँगा। तो वो इस चीज़ को इतना ज़्यादा एंजॉय कर रहा था कि वो जो है उसने लास्ट मोमेंट पे भी हंटिंग करते हुए उसको दिखाया है। और ये कहीं ना कहीं वॉयलेंस, स्ट्रगल और अपनी फीलिंग को दर्शाया है इसने, अपने इंडिविजुअल करेक्टर को दिखाया है, एटीट्यूड को शो किया है। तो इसके बारे में बस इतना ही। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि मैं और अच्छे से अच्छे वीडियोस बना सकूं और आपको शेयर कर सकूं। Thank you.